Good morning students. Welcome to my channel. Today we learn mathematics class fifth और चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे हैं simple interest. Okay, simple interest unit number thirteen. Okay, सबसे पहले आपका चैप्टर का जो नेम है that is simple interest. तो यह आप चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग है, टफ नहीं है, आप बड़े ध्यान से इसको समझोगे तो आपको बहुत ईजी लगेगा। इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है इसमें? सिर्फ इंटरेस्ट का मतलब है जैसे हम कैश हम कोई डिपॉजिट करते हैं बैंक में, आप जाते होगे बैंक में कैश डिपॉजिट करने के लिए मम्मा के साथ या पापा के साथ, तो आपको पता है उस कैश को जब हम डिपॉजिट करते हैं ना तो कुछ टाइम के बाद उसके ऊपर ना इंटरेस्ट लगने लग जाता है। इंटरेस्ट मतलब कि उसके ऊपर हमें कुछ परसेंट का हमें कैश मिलता है, ठीक है, जो बैंक वाले हमें प्रोवाइड करते हैं कि आपने हमारे बैंक में पैसे डिपॉजिट किए तो हम उसके ऊपर आपको कुछ पैसे हम आपको अपनी तरफ से दे रहे हैं, इंटरेस्ट लगा रहे हैं उस पर, ठीक है, तो वो होता है आपका इंटरेस्ट। तो Simple interest हम पढ़ेंगे, स्टार्ट हम करते हैं Simple interest, और भी इंटरेस्ट होता है लेकिन पहले हम Simple interest को पढ़ेंगे। तो इसको हम पढ़ते हैं with the help of example, हमें उससे क्लियरली समझ आ जाएगा एग्जाम्पल के थ्रू। तो फर्स्ट एग्जाम्पल हम स्टार्ट कर रहे हैं। Read it carefully and find out what Raju is doing in this picture. अब इसमें हमें एग्जाम्पल ले रहे हैं राजू का कि आपको इस पिक्चर्स में देखना है कि राजू क्या कर रहा है। अब सबसे पहले राजू इस पिक्चर में क्या कर रहा है, Raju has deposited rupees hundred in a bank. Raju ने बैंक में हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट किए, ठीक है। आफ्टर वन ईयर, अब एक साल के बाद Raju goes to the bank, वो बैंक गया to find out about his deposited money, देखने के लिए कि जो उसकी मनी डिपॉजिट उसने की थी वो, वो वहाँ पे है या नहीं है, उसको फाइंड आउट करने के लिए, ठीक है, चेक करने के लिए। जैसे हम चेक करते हैं ना, इंक्वायरी करते हैं हमारे बैंक में कितने पैसे पड़े हैं अभी, है ना, तो वो one year after one year वो चेक करने के लिए गया। The manager of the bank informs Raju that rupees hundred deposited in the bank one year before has now becomes rupees one hundred ten. वो मैनेजर जो बैंक का मैनेजर है वो कहता है राजू को कि आपने जो सौ रुपये डिपॉजिट किए थे बैंक में एक साल पहले, अब वो कितने हो गए हैं, वन हंड्रेड टेन हो गए हैं, वन हंड्रेड टेन रुपीज हो गए। तो ये कैसे हो गए, यानी कि जो रुपीज हंड्रेड उसने बैंक में डिपॉजिट करके छोड़ दिए वन ईयर के लिए, तो वो क्या बन गए, वन वन जीरो बन गए, यानी उसके ऊपर टेन रुपीज का क्या लग गया, इंटरेस्ट मिल गया उसको, टेन रुपीज उसको फायदा हो गया ना टेन रुपीज का, उसके ऊपर उसको उसने सौ रुपये दिए और उसको वन हंड्रेड टेन मिल गए, यानी टेन रुपीज एक्स्ट्रा मिल गए। तो वो कैसे मिल गए? तो उसने बोला राजू ने, thank you but how did my rupees hundred become one one zero after one year, कि मेरे rupees hundred one hundred ten rupees कैसे बन गए एक साल के बाद। तो मैनेजर उसको कहता है when someone deposited money in a bank, जब कोई भी बैंक में मनी डिपॉजिट करते हैं तो बैंक जो है वो उनको पे करता है सम एक्स्ट्रा मनी, कुछ एक्स्ट्रा मनी पे करता है।
On the deposited amount. जो आपने अमाउंट डिपॉजिट कर रखा होता है उसके ऊपर कुछ एक्स्ट्रा मनी बैंक वाले पे करते हैं। क्यों? क्योंकि आपने उनके बैंक में पैसा डिपॉजिट किया होता है। हर एक बैंक का अपना अपना इंटरेस्ट होता है, वो कितना देते हैं, ठीक है। तो इसीलिए आपके पैसे रुपीज हंड्रेड से कितने हो गए, वन हंड्रेड टेन हो गए, ठीक है। तो ये आपको जो टेन रुपीज मिला है, राजू को जो मिला है, वो क्या है, उसे ही इंटरेस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? इंटरेस्ट। तो ये क्लियर हुआ आपको एग्जाम्पल राजू वाला, ठीक है। अब हम इसके नेक्स्ट पेज पे मूव करते हैं। इसके नेक्स्ट पेज पे क्या है, पेज नंबर वन फाइव नाइन पे है हम। नेक्स्ट पेज पे है money deposited in a bank is called principal. जो मनी हम डिपॉजिट करते हैं ना बैंक में, उसे बोलते हैं प्रिंसिपल। ये कुछ टर्म्स हैं Simple interest निकालने की, तो ध्यान से पढ़नी है। प्रिंसिपल क्या होता है, जैसे अब राजू ने सौ रुपए डिपॉजिट किए तो सौ रुपए उसके प्रिंसिपल है, ठीक है। अगर आपने बैंक में फाइव हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट किए तो फाइव हंड्रेड आपका प्रिंसिपल है, ठीक है। तो जो भी मनी आप डिपॉजिट कर रहे हो बैंक में वो प्रिंसिपल है, ठीक है। और जो एक्स्ट्रा मनी आपको बैंक प्रोवाइड करता है, जैसे अब हंड्रेड रुपीज राजू ने दिए थे और उसको कितने मिले, वन हंड्रेड टेन मिले, तो जो टेन रुपीज है वो क्या है, उसका इंटरेस्ट है। तो जो एक्स्ट्रा मनी पे होती है बैंक, बैंक द्वारा by the bank is called interest, ठीक है। नेक्स्ट है the period of time after which money is withdrawn is called time. जो टाइम होता है, यानी कितने टाइम के बाद आप मनी को विड्रॉ कर रहे हो, विड्रॉ मतलब निकाल रहे हो, तो वो क्या होता है, टाइम। वो कौन सी टर्म है, टाइम की, ठीक है। और जो extra money paid by the bank, जो भी एक्स्ट्रा मनी बैंक पे कर रहा है for every rupees hundred after one year is called rate of interest. Rate of interest और इंटरेस्ट में क्या फर्क है, ध्यान से सुनना। इंटरेस्ट का मतलब है कि जैसे आपने मान लो फाइव हंड्रेड रुपीज या थाउजेंड रुपीज या उससे भी ऊपर आपने पैसे जमा करवाए बैंक पे, तो वो उसकी परसेंटेज के अकॉर्डिंग इंटरेस्ट डालते हैं, टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, ये नाइन परसेंट, सेवन परसेंट, ऐसे उस पर इंटरेस्ट लग के आता है, ठीक है। परसेंटेज वाला चैप्टर हमने किया था, है ना, हमें पता है, उसके अकॉर्डिंग ही हम परसेंटेज निकालते हैं कैश के ऊपर, प्रिंसिपल के ऊपर, ठीक है। लेकिन जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है ना, इसका मतलब होता है कि जितने भी सौ रुपए हैं उसमें, जैसे मान लो आपने फाइव हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट किए तो फाइव हंड्रेड में कितने हंड्रेड रुपीज होंगे, फाइव। तो जितने भी हंड्रेड रुपीज हैं तो आफ्टर वन ईयर के बाद हर एक हंड्रेड रुपीज के ऊपर जो एक्स्ट्रा मनी मिलती है उसे रेट ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं। जैसे अब राजू ने सौ रुपये डिपॉजिट किए थे तो सौ पे कितने, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मिला, टेन रुपीज का, है ना। तो ऐसे ही फाइव हंड्रेड पे कितना मिलेगा, अगर सौ पे टेन का मिला तो फाइव हंड्रेड पे कितना मिलेगा? फिफ्टी का, है ना? तो ये होता है आपका रेट ऑफ़ interest ओके और बैंक जो है, ये आप बता रहे हैं कि क्या आपको पता है? Do you know the bank also gives loans bank जो है वो लोन्स भी प्रोवाइड करता है। लोन्स क्या होते हैं? लोन्स होते हैं कि जब हम कुछ टाइम के लिए बैंक से पैसा लेते हैं, ठीक है, उधार, इसे उधार कहते हैं ना लोन लेना। हम पैसे लेते हैं, जैसे बैंक लोन ये होम लोन होता है और प्रॉपर्टी लोन होता है, ऐसे कई लोन होते हैं। घर बनाने के लिए लोन लेना हो, प्रॉपर्टी खरीदने के लिए लोन लेना हो, या बिज़नेस लोन लेना हो, कोई आप बिज़नेस स्टार्ट कर रहे हो तो वो लोन भी कौन प्रोवाइड करता है? बैंक प्रोवाइड करता है। बस ये होता है कि जितने आप बैंक से पैसे लेते हो, उससे ज़्यादा आपको देने पड़ते हैं। ठीक है, जब आप रिकवर करते हो उसको। ठीक है, उसके बाद है the bank has given Ramu a loan. Bank ने रामू को लोन दिया, कितना दिया? Rupees three six thousand to purchase a tractor, क्योंकि उसको एक ट्रैक्टर परचेज करना था तो उसने कितने रुपीज़ का लोन दिया? सिक्स थाउज़ेंड का। ठीक है, अब देखो रामू, ये रामू है, रामू ने बैंक से लोन लिया, ट्रैक्टर परचेज किया। अब क्या हुआ? आफ्टर थ्री इयर्स, तीन साल के बाद रामू जब पैसे वापस करने के लिए आया, लोन के पैसे, तो उसको टेन परसेंट इंटरेस्ट भी चार्ज करना पड़ा बैंक के थ्रू। यानी कि अगर आप बैंक में पैसे डिपॉजिट कर रहे हो तो आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, तो जब आप बैंक से लोन लेते हो ना, तब आपको इंटरेस्ट उसको वापस देना होता है, है ना। तो टेन परसेंट के इंटरेस्ट के हिसाब से उसने सिक्स थाउज़ेंड रुपीज लिए, तो सिक्स थाउज़ेंड के टेन टेन परसेंट इंटरेस्ट के हिसाब से उसको वो वापस करना पड़ेगा। ठीक है, तो वो होता है हमारा loan. Here the money borrowed to the principal and extra money to be paid is called the interest. जो भी आप मनी बोरो करते हो, लेते हो, ठीक है, प्रिंसिपल के ऊपर, है ना, प्रिंसिपल जितना आपने डिपॉजिट किया है और एक्स्ट्रा मनी आपको पे करनी पड़ती है, उसे इंटरेस्ट कहते हैं। ठीक है, तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे। इन दोनों पेजेस को आप रीड करोगे बेटा, फिर हम उसके आगे बढ़ेंगे। ठीक है बेटा, thank you, God bless you, take care.